हाई दोस्तो आज हम क्लास एट के टॉपिक एक्जियम्स पॉस्चिलेट्स एंड थेरम्स के एक्ससाइज 3.2 के कोशें नमबर 1 और 2 को सॉल करेंगे जो के कमेंट्स में कहा गया था लीजिए स्टार्ट करते हैं एक थॉट के साथ ड्रीम बिग एंड डेर तू फेल फिर्स्ट को लीजिए ड्रा डाइग्राम्स इलुस्टेटिंग इच आफ दी फॉल्विंग सिच्वेशन तो फिर्स्ट कोशें त्री स्टेट लाइन्स वीच दू नॉट पास थूए फिक्स पॉइंट मतलब यहां पर त्री लाइन्स को ड्रा करना है जो एक एक फिक्स कॉम इसे नेम देंगे सी डी ठीक है और एक लाइन ड्रा पर रहेंगे इस तरह से इफ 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 यह हो गया हमरा अंसर अब यहां पर अगर हम चाहें तो जो इंटर्सेक्टिंग लाइन्स हैं उसे हम नेम दे सकते हैं एक्स वाइ एंड जट ठीक है यह हो गया अब यहां पर मैं सेकंड वन को लेता हूं बी को सेकंड कोशन है एक पॉइंट एंड रेस एमनेटिंग फ्रम दपॉइंट सच दट अगल बिट्विन अने टू एजिसेंट रेस इस एन अक्यूट एंगल यहां पर तू रेस को ड् करना है और जो कहें एक अंगल बनाता है एक्वीट एंगल तो हमपड़ा करेंगे एक रे एंग। और यहां पर और आली रिक रेस को देन के ओ अब यहां पर क्योड यह हो गया एक्वीट एंगल अब सी को लिजिए तू एंगल्स room एजसेंट एंगल बट सिंसप्ल तू पैरलल लाइन्स ड्राउ करता हूँ पी-क्यू और आर येस ओके यहां पर पी-क्यू पैरलल है आर येस के और यहां पर एक ट्रांसवर्सल को ड्राउ करता हूँ ट्रांसर्सल को यहां और यहां पर शीद बेती हैं और यहां पर एक ट्रांसवर्सल को ड्रांसवर्स करते हैं टी एक हो 9 되고 15 num sum तो do large time होते हैं और एक ट्रांस्पोर्सल इंटरसेक्ट करता है तो एक ही साइड के टू एंगल्स क्या होते हैं इन दोनों का सम कितना होता है 180 डिग्री होता है तो 180 मतलब सब्लिप्लेंट्री हो गया तो यहां पर लिखेंगे के अंगल PAB plus अंगल RBA is equal to 180 डिग्री तरफोर अंगल PAB and अंगल RBA are supplementary अब सेकंड को देखेंगे next D को देखेंगे D three points in the same plane which are equidistant from each other मतलब यहां पर क्या है three points है A B C हम पर इसको जन करेंगे A से B को B से C को और यहां पर A से C को ठीक है यहां पर क्या AB is equal to BC and BC is equal to AC यहां पर length क्या है इन तिनों का तिनों साइट का same है यहां पर second question को देखेंगे recognize the type of angles in the following figure आपर एक diagram दिया गया है आपर diagram में B O A is a straight line is a straight line ठीक है straight line है अब अगर straight line है तो angle B O X plus angle X O A इन दोनों का sum कितना होता है 180 degree होता है अबर देखेंगे होता है और भामाने की कोदो लेकावाने में टीक है ठीक है इसलेмы ला और भामने के रिखेंगे हैना है गडिखेंगे है लाहन है रखेंगे और सप्लीमेंटरी एंगल्स आपर सेकेंड डाग्राम में देखिए कि हम पर मेंशन किया है कि एंगल य आर पी एंड आइंगल बी ओ एक्स एह दोनों एंगल कोई से हैं य दोनों एंगल आल्टर्नेट एक्स्टरियर एंगल्स हैं मतलब क्या एंगल य आर पी एंड एंगल बी ओ एक्स एह दोनों एंगल कोई से हैं अल्टर्नेट अल्टर्नेट एक्स्टरियर क्यों के बाहर के हैं अगर अंदर के रहे दे तो इंटरियर ले ले एक्स्टरियर एंगल्स के रहे यहां पर थर्ड डाग्राम में देखिए कि बी ओ एक एंगल है लेकिन यहां पर यह जो बिगर एंगल यह एंगल रिफ्लेक्स एंगल है है और पर लिखिन्गे हम लोग बिगर एंगल बिगर एंगल के इस्टी अरुम सुल कर लिया है आप से डिस्क्रिप्शन लिस्ट में चर्ज कर सकते हैं फिर्ण्ट्य झाल झाल